हेलो एवरीवन, मैं प्रकाश और वाराणसी से आप सभी लोगों का E-Learning With Durgesh में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। आज हम सभी लोग एक नए विषय की ओर हम चल रहे हैं, जिसमें हम सभी लोग डिस्कस करेंगे बाल विकास एवं शिक्षण शास्त्र को। आप लोग सभी लोग पता होगा, सीडीपी के नाम से आप लोग जानते हैं, चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी। तो यह एक बेहतरीन कह सकते हैं कि सेशन रहने वाला है। पूरा का पूरा जो कोर्स है उसको सभी लोग जरूर देखिएगा। इसमें हम पूरे के पूरे सीडीपी पर जो 30 नंबर का पेपर आपका बनता है उस पर हम लोग हम चर्चा करेंगे। और आप सभी लोग बिल्कुल सेशन को देखिए, लाइक कीजिए और शेयर कर दीजिए। तो चलिए प्रारंभ करते हैं हम आज की क्लास को, जिसमें हम सभी लोग सीडीपी के बारे में एक एक कर करके चैप्टर वाइज हम लोग डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहली बात आप सभी लोग देख सकते हैं, हम लोग बाल विकास से प्रारंभ करेंगे। कुछ तीन चार चैप्टर पांच चैप्टर में हम लोग इसको पढ़ेंगे आगे। तो सबसे पहला एक चैप्टर, नंबर एक चैप्टर हम लोग लेंगे आज, बाल विकास। ये बाल विकास होता क्या है, ध्यान देना। बाल विकास जब आप पढ़ोगे एक होता है बाल मनोविज्ञान। ठीक, तो हम पहले मनोविज्ञान को थोड़े में देख लेते हैं, फिर बाल विकास की ओर हम लोग चलेंगे। तो बाल मनोविज्ञान क्या है, जैसा कि आप जानते हैं कि जो बाल मनोविज्ञान है वो दो तरीके से बना है, एक बाल और एक मनोविज्ञान। बाल का क्या मतलब है, बाल का मतलब है बालक, और मनोविज्ञान का मतलब क्या है, मन के विज्ञान। ठीक, मन का विज्ञान मनोविज्ञान। बाल मतलब बालक, बालक के मन का विज्ञान, अर्थात बालक के मन तथा व्यवहार का अध्ययन। ठीक है, इसका हम जिसमें करेंगे वो हो जाता है आपका बाल मनोविज्ञान। पूरी लाइन एक बार देख करके पढ़ लीजिए। क्या है कि बाल मनोविज्ञान दो शब्दों बाल और मनोविज्ञान से मिलकर के बना है, जिसमें बाल का अर्थ बालक तथा मनोविज्ञान से मतलब क्या है, मन के विज्ञान। ठीक है, मन के विज्ञान से है। अतः बाल मनोविज्ञान से तात्पर्य बालक के मन तथा व्यवहार का अध्ययन करने से है। इतना जानिएगा कि बाल बाल मनोविज्ञान मतलब बच्चे की या बालक के मन मन और उसका जो व्यवहार है उसका अध्ययन। ठीक है, तो चलिए हम लोग आगे देखते हैं। जो बाल विकास है इसका इतिहास क्या रहा है। बाल विकास का इतिहास आप सभी लोग इसको शेयर जरूर कर दीजिएगा अपने सारे ग्रुप में, और जो कुछ चीज़ें हैं अपना स्क्रीनशॉट्स वगैरह लेते चलिएगा, नोट्स बनाते चलिएगा, पढ़ते चलिएगा। समझना बहुत जरूरी है। तो सबसे पहली बात है कि आप समझिए पहले। ठीक है, क्या है बाल विकास का इतिहास। सत्रहवीं सदी तक, ध्यान देना बहुत पहले तक, मतलब सत्रहवीं सदी आज की बात नहीं है, मतलब सोलह सौ समथिंग में, वहां तक जो है बाल विकास के अध्ययन को बहुत ज्यादा महत्व नहीं मिलता था, अर्थात लोग ध्यान नहीं देते थे। लेकिन फिर भी ध्यान देना कि प्राचीन काल से कई दार्शनिक ऐसे हुए हैं जो बालक के विकास के लिए निरंतर प्रयास किए हैं। वो अलग बात है कि सत्रहवीं शताब्दी तक बहुत ज्यादा ध्यान नहीं दिया गया जितना अब ध्यान दिया गया। बाद में चल करके जो विकास हुए उसमें वे पहले नहीं हुआ करता था। सत्रहवीं सदी तक बालक के विकास के अध्ययन में कोई ज्यादा महत्व नहीं दिया जाता था, परंतु प्राचीन काल में प्राचीन काल से ही कई दार्शनिक जो है बालक के विकास के अध्ययन के लिए निरंतर प्रयास करते रहे थे, प्रयासरत थे। वो सब किए, बहुत सारा उसमें आप देखे होंगे कि बहुत सारा अनुसंधान हुआ, जिसमें अगर हम अगर बात करें तो उसके, उसी के परिप्रेक्ष्य में जो प्लेटो थे, प्लेटो को, प्लेटो की एक पुस्तक थी द रिपब्लिक। क्या थी? द रिपब्लिक. अभी भी है, आप जाकर के देख सकते हो, उसको खोजोगे मिल जाएगा, फिलहाल वो पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो प्लेटो एक पुस्तक लिखे थे, क्या था वह? द रिपब्लिक. इस तथ्य को उन्होंने स्वीकार किया कि बाल्यावस्था के प्रशिक्षण का जो प्रभाव होता है, अर्थात जो बच्चे जब छोटे होते हैं उस समय जो उनको ट्रेनिंग दी जाती है उसका प्रभाव बाद की व्यावसायिक दक्षता और समायोजन पर पड़ता है। अर्थात जो बच्चा शुरू में जो प्रशिक्षण प्राप्त किया रहता है उसका वो प्रयोग अपने आगे आने वाले दिनों में करता है। आगे चले देखते हैं कि और क्या हुआ था पहले, पहले वाले समय में क्या क्या हुआ था। 1628 अर्थात सत्रहवीं शताब्दी, जब 1600 बोलेंगे तो सत्रहवीं, सोलह सौ सत्ताईस, अट्ठाईस, पच्चीस, पचास, सोलह सौ नब्बे, मतलब सत्रहवीं। अगर हम सत्रह सौ समथिंग बोलेंगे तो अठारहवीं शताब्दी। अगर हम इस समय की बात करें तो 2000 समथिंग चल रहा है तो इक्कीसवीं शताब्दी। 2000 के बाद मतलब 20 के बाद इक्कीस, इक्कीसवीं शताब्दी, इस तरीके से हम बात करेंगे। ठीक है, तो अभी सत्रहवीं शताब्दी में जोहन अमोस कामेनियस, ये नाम है, ठीक, बहुत ज्यादा याद करने की जरूरत नहीं है, कुछ चीजें एक दो बार हैं आप पढ़े रहेंगे, दिमाग में वो चलता रहेगा, एग्जाम में अगर आता है तो आप कर लोगे, बहुत बड़ी बात नहीं है, इतना ज्यादा परेशान नहीं होना है। ध्यान देना, सत्रहवीं शताब्दी में जोहन अमोस कामेनियस ने धनी आयु वर्ग के बच्चों के लिए इटली में एक स्थापना की, क्या? स्कूल ऑफ इन्फेंसी। किन बच्चों के लिए? धनी आयु वर्ग के बच्चों के लिए। कहां पर? इटली में। क्या किया गया? एक स्कूल जिसका जिस, जो किसके लिए था? वहीं इन्फेंसी बच्चों के लिए, अर्थात इन्फेंसी बच्चे, और वो भी इन्फेंसी कंडीशन में कौन? जो धनी आयु वर्ग के हों, छोटे बहुत बच्चे, जो छोटे बच्चे होते हैं उनके लिए इटली में स्कूल ऑफ इन्फेंसी की स्थापना हुई और लगभग 29 वर्षों तक उन्होंने अथक प्रयास किया, बहुत सारा मेहनत किया, और वो 29 वर्षों के अथक प्रयास के फलस्वरूप सोलह सौ सत्तावन में अगर आप देखेंगे कि 1628 में अगर आप 29 जोड़ते हैं तो सोलह सौ सत्तावन आता है, अर्थात इस समय में इन्होंने स्कूल ऑफ इन्फेंसी की स्थापना की और लगभग 29 वर्ष तक बहुत कड़ी मेहनत किए। उसके बाद सोलह सौ सत्तावन में वो अपनी एक पुस्तक लेके आए, उस पुस्तक का नाम है आर्विक विक्टोस, ठीक है, ऑर्विक विक्टस, इसकी रचना की। और यह पुस्तक दो साल बाद करीब सोलह सौ उनसठ, आप ध्यान देना, दो सौ, दो साल लगभग सोलह सौ सत्तावन से अगर दो साल आप करोगे, इसमें उन्होंने इसको तो लिखा, फिर ले चल करके सोलह सौ उनसठ में उसको प्रकाशित करवा दिया, अर्थात यह प्रकाश में आया, अर्थात सभी लोगों तक पहुंचा। तो कुल मिला जुला करके सोचिए कितना लंबा समय इन्होंने लगाया।
उनतीस साल तो 1628 में स्कूल ऑफ इन्फेंसी की स्थापना की इटली में, और फिर ये उनतीस साल तक उस पर खूब अध्ययन किए। करने के बाद में सोलह सौ सत्तावन में क्या करते हैं कि आर्बिक विक्टस की जो रचना करते हैं और यह सोलह सौ उनसठ में आ, सभी लोगों के बीच में आया। अब इसका मतलब पता चल रहा है कि सत्रहवीं शताब्दी सोलह सौ समथिंग या सोलह सौ उनसठ सोलह सौ सत्तावन मतलब सत्रहवीं शताब्दी। अभी हम पीछे कहते थे कि सत्रहवीं शताब्दी तक बालक के विकास अध्ययन में कोई महत्व नहीं दिया जाता था, मतलब उस पर बहुत बढ़िया काम नहीं माना जाता था, फिर भी उसमें कुछ काम हुए थे। तो आप देखिए कि क्या यह काम नहीं हुआ था, बहुत दिनों तक इसमें समय दिया गया, कुछ ना कुछ तो काम हुआ। फिर कह रहे हैं अठारहवीं शताब्दी में, सोचिए कि सोलह सौ उनसठ के बाद, इकसठ के बाद, अर्थात सत्रहवीं शताब्दी के बाद फिर अठारहवीं शताब्दी में लगभग सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में बात की जा रही है, पेस्टालाजी ने प्रस्तुत किया। इनका यह विवरण अपने स्वयं के साढ़े तीन वर्षीय पुत्र पर बेबी बायोग्राफी बाल कथा पर आधारित था। अर्थात यह किस पर आधारित था? बाल बेबी बायोग्राफी, बाल कथा, बेबी बायोग्राफी। और उनका किनका पुत्र किस पे किए थे यह? अपने ही खुद के बच्चे पर, जो तीन वर्ष का पुत्र था, उस पे इन्होंने किया। ठीक है, आगे देखते हैं। उन्नीसवीं शताब्दी में अमेरिका में बाल अध्ययन आंदोलन की शुरुआत हुई। ध्यान देना कब हुआ था? उन्नीसवीं शताब्दी में। कहां में? अमेरिका में। क्या हुआ था? बाल अध्ययन आंदोलन, आंदोलन था, बाह्य अध्ययन आंदोलन, इसकी शुरुआत होती है। ध्यान दीजिएगा, इसके जो जन्मदाता थे इस आंदोलन के, वो थे स्टैनली हॉल। इन्होंने अठारह सौ तिरानवे में, अर्थात उन्नीसवीं शताब्दी में इस आंदोलन की शुरुआत की थी। कहां पर? अमेरिका में। कौन सा आंदोलन? बाल अध्ययन आंदोलन। ठीक, ध्यान दीजिए चलिएगा, बाल अध्ययन आंदोलन की शुरुआत स्टैनली हॉल ने किया था। कहां पर किया था? अमेरिका में। कब? उन्नीस सौ, अठारह सौ तिरानवे, अर्थात उन्नीसवीं शताब्दी में। स्टैनली हॉल ने चाइल्ड स्टडी सोसाइटी, ध्यान देना यह एक समिति है, क्या है? बाल अध्ययन समिति, और बाल कल्याण संगठन अर्थात चाइल्ड वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन, इन संस्था जो ये संस्थाएं हैं इसकी स्थापना की तथा बायोग्राफी भी तैयार किया। कौन? स्टैनली हॉल ने। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि चाइल्ड स्टडी सोसाइटी की स्थापना किसने किया? स्टैनली हॉल ने। या चाइल्ड वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन मतलब बाल कल्याण संगठन, इस संस्था की स्थापना किसने की? स्टैनली हॉल ने। कहां पे इन्होंने अपना आंदोलन किया? यह आंदोलन अमेरिका में बाल अध्ययन आंदोलन के नाम से जानी गई, उन्नीसवीं शताब्दी में थी, अठारह सौ तिरानवे में। ठीक, अब इंडिया की बात आती है कि इंडिया में इसके पर कब काम हुआ भाई? तो महत्वपूर्ण जो तथ्य है ध्यान देना, भारत में बाल विकास के अध्ययन की शुरुआत लगभग 1930 ईस्वी में कोलकाता विश्वविद्यालय में हुई थी और यह किसका प्रयास था? गीजू भाई बधेका। ठीक, इनका जो प्रयास था तब जाकर करके 1930 में कोलकाता विश्वविद्यालय में यह क्या हुआ? विकास, भारत में जो बाल विकास का अध्ययन भारत में बाल विकास के अध्ययन की जो शुरुआत हुई यह तब हुई। मैं आप सभी लोगों को बता दूं कि यह जो क्लास है यह पूरी की पूरी class E-Learning with Durgesh का जो अपना पीडीएफ है उस पर आधारित है। बिल्कुल पूरे के पूरे उसमें मटेरियल्स दिए गए हैं, आप सभी लोग दे सकते हैं यहाँ पर E-Learning with Durgesh. तो यह जो आप लोगों को पीडीएफ प्रोवाइड की जाती है उस पीडीएफ का पूरे तरीके से यहाँ पर क्या किया जा रहा है, एक्सप्लेनेशन किया जा रहा है। और जो लोग पुस्तक या जो लोग पीडीएफ लिए होंगे उनको पढ़ने में बहुत आसानी होगी। क्यों? क्योंकि उनके पास अपनी पुस्तक भी होगी, यहाँ समझ लेंगे, एक बार उसको रिवाइज भी अच्छे से कर सकते हैं। तो यह पूरी की पूरी जो भी डाटा है यह E-Learning with Durgesh के पास अवेलेबल है, जो लोग भी नहीं लिए हैं वो ले सकते हैं। बाल विकास की महत्वपूर्ण परिभाषाएं, अब हम लोग किस पे चर्चा करेंगे। अच्छा, इसके पहले जो टॉपिक था यह कि सत्रहवीं शताब्दी तक बाल विकास में बहुत ज्यादा लोग ध्यान नहीं देते थे कि इस पे बहुत ज्यादा काम किया जाए, लेकिन फिर भी कुछ लोगों के बारे में हम लोगों ने देखा कि वे उसके पहले या ये कहिए कि सत्रहवीं शताब्दी तक जो है बहुत सारे काम किए थे। सत्रहवीं, अठारहवीं, उन्नीसवीं शताब्दी तक भी अगर हम देखें तो बहुत सारा उसमें वो लोग बहुत मेहनत किए, बहुत उनका भी योगदान कर सकते हैं, बहुत महत्वपूर्ण रहा। ये अलग बात है कि जब हम लोग बीसवीं शताब्दी में आए तो थोड़ा ज्यादा तेजी से हुआ। और अपने इंडिया के बारे में बता दिया कि यस अपने यहाँ पे कहाँ बना भाई, भारत में बाल विकास के अध्ययन की जो शुरुआत हुई थी वह 1930 में कहाँ से हुआ, कोलकाता विश्वविद्यालय से, पश्चिम बंगाल कोलकाता विश्वविद्यालय वहां से, ठीक है। गिजू भाई बधेका के प्रयास के फलस्वरूप यहाँ पर यह प्रारंभ हुआ। आगे चले देखते हैं हम लोग बाल विकास की महत्वपूर्ण परिभाषाएं। अब बाल विकास से संबंधित कुछ परिभाषाएं हैं, इसको हम लोग यहाँ पर समझेंगे कि वो परिभाषाएं कौन सी हैं, क्या क्या हैं, इसमें क्या, किसके किसके अनुसार क्या है। तो जो जेम्स ड्रेवर हैं इनके अनुसार, इनका समय काल यहाँ पे हम बता दे रहे हैं कि लगभग उन्नीस सौ अड़सठ में जो भी समय हमको मिला, हम इसके समय पे बहुत ज्यादा क्वेश्चन नहीं बनता है तो उस पर हम ज्यादा नहीं जाएंगे, बीसवीं शताब्दी आप समझ लीजिएगा, बीसवीं शताब्दी में काम हो रहा है तो हम इन पे चलते हैं। जेम्स ड्रेवर इनके अनुसार क्या है कि बाल मनोविज्ञान मनोविज्ञान की वह शाखा है जिसमें जन्म से परिपक्व अवस्था तक विकास हो रहे मानव का अध्ययन किया जाता है। किसका? मानव का अध्ययन, गाय बकरी का अध्ययन नहीं कर रहे हैं। क्या बोल रहे हैं? मानव का अध्ययन कब से कब तक? जन्म से परिपक्व अवस्था तक विकसित हो रहे मानव जो हैं उनका अध्ययन किया जाता है। ध्यान देना, यह क्वेश्चन में आता है तो जन्म से परिपक्व अवस्था तक जेम्स ड्रेवर ने बात किया कि यह जो होता है यह बाल मनोविज्ञान में आता है, बच्चा जब तक परिपक्व नहीं हो जाता तब तक के लिए। फिर उसके बाद आते हैं हरलाक आती हैं। तो हरलाक क्या बोलती है कि विकास की सीमा अभिवृद्धि तक ही नहीं, अपितु इसमें प्रौढ़ावस्था के लक्ष्य की ओर प्रगतिशील क्रम निहित रहता है। अर्थात कह सकते हैं हम कि यह केवल अभिवृद्धि तक नहीं, कहां तक भाई, इसमें प्रौढ़ावस्था के लक्ष्य की ओर जो प्रगति करते हैं, प्रगतिशील क्रम है, उधर तक आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। यह सब कुछ विकास के अंतर्गत में या बाल विकास में हम लोग लेके आएंगे। विकास के परिणाम स्वरूप व्यक्ति में अनेक नवीन विशेषताएं एवं नवीन योग्यताएं प्रस्फुटित होती हैं। अर्थात जब विकास हो रहा होता है तो विकास, विकास में होता क्या है, बहुत सारी नए नए विशेषताएं, नई योग्यताएं प्रस्फुटित होती हैं, अर्थात उत्पन्न होती हैं। ठीक है, विकास वही हम लोग कहते हैं कि इसके अंदर, बच्चे के अंदर विकास हो रहा है। चलिए आगे देखते हैं वर्क के अनुसार। वर्क बोलते हैं कि बाल विकास मनोविज्ञान की वह शाखा है जिसमें जन्म पूर्व अवस्था से परिपक्व अवस्था तक होने वाले विकास का अध्ययन किया जाता है। अर्थात यह भी अगर देखा जाए जो बर्क हैं तो यह जेम्स ड्रेवर से लगभग मिलती जुलती बात कहते हैं कि जन्म से परिपक्व अवस्था तक जो है यह जो विकास होता है उसको हम लोग इसमें लेते हैं। लेकिन वहां यहाँ पे जो बात कहा गया था, यहाँ पे ध्यान देना, जन्म से कहा गया था और यहाँ पे इन्होंने एक स्टेप थोड़ा सा और पीछे से ले लिया, जन्म पूर्व अवस्था से इन्होंने ले लिया। तो क्या बोले, लगभग मैच किया, लेकिन यहाँ जन्म पूर्व अवस्था वो जन्म से लिए थे। तो वर्क के अनुसार क्या हुआ, बाल विकास क्या है, बाल विकास मनोविज्ञान की वह शाखा है जिसमें जन्म पूर्व अवस्था से परिपक्व अवस्था तक होने वाले विकास का अध्ययन किया जाता है। कौन बोले, बर्क। अब बात आ जाती है क्रो एंड क्रो का। तो क्रो एंड क्रो क्या बोलते हैं, बाल विकास वह वैज्ञानिक अध्ययन है जिसमें गर्भावस्था के प्रारंभ से, ध्यान देना, गर्भावस्था के, यही कहां से लेके कहां तक इसको आपको ध्यान रखना, अलग-अलग लोग जो बातें हैं तो इसी में थोड़ा बहुत चेंजिंग करते हैं। गर्भावस्था के प्रारंभ से इन्होंने कहा जन्म पूर्व अवस्था से, तो जन्म के पहले की अवस्था क्या है, गर्भावस्था होगा, ठीक। तो उसी को इन्होंने और क्लियर किया कि गर्भावस्था के प्रारंभ से किशोरावस्था के प्रारंभ तक होने वाले विकास का अध्ययन किया जाता है। किसमें, बाल विकास में। अर्थात जब तक बच्चा किशोर नहीं होता, माने किशोर, किशोरावस्था के जस्ट पहले तक जितनी अध्ययन होती है सब इन्होंने कहा कि यह बाल विकास। जबकि आइजेंक बोलते हैं कि बाल मनोविज्ञान का संबंध बालक में मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया के विकास से है। अगर हम बात करें, सभी लोग कर रहे थे कि गर्भावस्था से लेके यहाँ तक जो उसके अंदर होने वाले जो विकास हैं उन सभी का, और विकास क्या पीछे मैं बताया हूं कि वह एक तरीके का कुछ नया चेंजेस वगैरह होता है, उसके बारे में चर्चा कर रहे हैं। अब यहाँ पे क्या कर रहे हैं, आइजैक बोल रहे हैं कि बाल मनोविज्ञान का संबंध बालक में मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया विकास से है। मतलब यह, यह कहना चाहते हैं कि बाल मनोविज्ञान है क्या, तो बालक में मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया के विकास से, मतलब जो, जो एक तरीके से साइकोलॉजिकल तरीके से उसके अंदर जो साइकोलॉजिकल प्रोसेस होता है उससे उससे जो डेवलपमेंट होता है उससे है। गर्भकालीन अवस्था, जन्म, फिर शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था और परिपक्व अवस्था तक के बालक की मनोवैज्ञानिक विकास प्रक्रियाओं का अध्ययन किया जाता है। यही बाल मनोविज्ञान है। ये किसने कहा? आइजेक ने कहा। अच्छा, ये थोड़ा सा और क्लियर कर दिए ना, क्या बोले कि गर्भकालीन अवस्था, उसके बाद जन्म में क्या चेंजेस हुआ, जन्म के समय में, फिर शैशवावस्था में, फिर बाल्यावस्था में, किशोरावस्था और परिपक्व अवस्था तक के बालक की जो मनोवैज्ञानिक विकास की प्रक्रियाएं हैं उसमें क्या क्या किस किस तरीके से चेंजेस हुआ, इसका अध्ययन किया जाता है। तो यह रहा आइजेंक के अनुसार। फिर आती हैं मारिया मंटेसरी। ये क्या बोलती हैं? बालक में सच्ची शक्ति का निवास होता है। क्या होता है? बालक में सच्ची शक्ति का निवास होता है। ध्यान देना, यह क्वेश्चन ऐसे ही आता है कि यह किसका मानना है। तो मारिया मंटेसरी बोलती हैं कि बालक में सच्ची शक्ति का निवास होता है, उसकी मुस्कुराहट ही सामाजिक प्रेम और जो उल्लास है, सामाजिक प्रेम व उल्लास की आधारशिला है। अर्थात बच्चे का मुस्कुरा, बच्चा अगर थोड़ा सा मुस्कुराता है, सोचो कितना अंदर से हम लोग कितना अच्छा लगता है देख कर करके, उसके प्रति कितना स्नेह आ जाता है। तो यही कह रहे हैं कि बालक में सच्ची शक्ति का निवास होता है, उसके अंदर वह पावर है, उसकी जो मुस्कुराहट है उससे ही समाज प्रेम व उल्लास, मतलब एक तरीके से समाज में जो है प्रेमता आ सकती है, आ जाती है, आ सकती नहीं बल्कि ये कि आ जाती है। ठीक है, तो यह आप इनका संदर्भ याद रखिएगा सबके नाम के अनुसार। फ्रॉवेल क्या बोलते हैं? फ्रॉवेल के अनुसार बालक स्वयं विकास उन्मुख होने वाला पौधा है, माने बालक स्वयं से ही विकास की ओर बढ़ने वाला क्या है, एक पौधा है। यह किसका मानना है? फ्रॉवेल का। एक क्वेश्चन जब बनता है तो यही पॉइंट और इसके नाम के साथ में कभी कभी मिलान करने वाला या कह देंगे यह किनका मानना है, किसके अनुसार यह है। तो ये थोड़ा सा आप दो चार बार रिवाइज करोगे तो फिर याद हो जाएगा। गैरेट के अनुसार, गैरेट क्या बोलते हैं? आनुवंशिकता व वातावरण एक दूसरे के सहयोगी हैं। ध्यान देना, आनुवंशिकता और वातावरण एक दूसरे क्या हैं? सहयोगी हैं, तथा दोनों बालक की सफलता के लिए अनिवार्य भी हैं। ये दोनों अनिवार्य हैं। ऐसा नहीं कि केवल आनुवंशिकता या केवल वातावरण से बच्चा सफल हो जाए, बच्चे के विकास अच्छी हो जाए, ना, आनुवंशिकता और वातावरण एक दूसरे के सहयोगी हैं। ये दोनों बालक की सफलता के लिए क्या है? अनिवार्य हैं, अर्थात दोनों का होना बहुत जरूरी है। अब बात ये आती है कि बाल मनोविज्ञान और बाल विकास में अंतर क्या है। बाल मनोविज्ञान और बाल विकास में अंतर क्या है? तो चलो हम एक एक कर करके देखते हैं कि ये मनोविज्ञान, अभी विकास हम लोग देखे हैं कि वास्तव में वह क्या क्या होता जा रहा है। तो बाल मनोविज्ञान के स्थान पर बाल विकास नाम इसलिए परिवर्तित हो गया, मतलब जहां पर बाल मनोविज्ञान कहा जाता है वहां लोग बाल विकास, बाल विकास, और अभी भी सभी लोग आप जानते हैं कि बाल विकास, जब आप पढ़ते हो तो बाल विकास पढ़ते हो, कहते हो बाल विज्ञान नहीं, बाल विकास, ठीक है, वो साइकोलॉजी नहीं, वो क्या बोलते हैं आप, डेवलपमेंट, ठीक। तो यह क्यों हुआ? इसलिए यह परिवर्तित हो, प्रवर्तित, परिवर्तित हुआ, या ये कह सकते हैं कि वो आगे चला, प्रवर्तित हुआ, या ये कहिए कि इससे इस पे ज्यादा लोग बाल विकास इसलिए कहे क्योंकि विकास के कुछ पक्षों में बाल मनोविज्ञान की अपेक्षा बाल विकास के ढंग पर बल दिया जाने लगा। अर्थात बाल मनो जो विकास हुआ है, बहुत सारे ऐसे पक्ष हैं जिसमें बहुत सारे भी हम पक्षों के ऊपर आगे चर्चा करेंगे, ठीक है, वो सामाजिक पक्ष है, नैतिक पक्ष है, क्या क्या बहुत सारा है, मानसिक पक्ष है। तो उन कई कंडीशन में ऐसे देखा गया जहां पर कि बाल मनोविज्ञान का लोग ज्यादा ध्यान नहीं दिए या उस पे उसके ढंग पर ज्यादा ध्यान नहीं दिए, बल्कि बाल विकास के ढंग पर बल दिया जाने लगा। इसीलिए इसको बाल मनोविज्ञान से कहीं ज्यादा बाल विकास कहा जाने लगा। अर्थात बाल मनोविज्ञान थोड़ा वो थोड़ा सा आप देखेंगे एक अलग चीज है, अभी हम आगे चर्चा करेंगे। श्रीमती हरला के इस कथन के अनुसार मुख्य अंतर निम्न है। क्या अंतर है? यही अंतर हम बात कर रहे हैं कि आगे हम देखेंगे। चलिए देख लेते हैं क्या है। बाल मनोविज्ञान में बालक का व्यवहार जिस वातावरणीय परिवेश में होता है उस पर कम ध्यान दिया जाता है। ध्यान देना, जो बाल मनोविज्ञान है उसमें बच्चे के व्यवहार में जो परिवर्तन हो रहा है या हुआ है, यह किस वातावरण में परिवर्तन हुआ, किस परिवेश में परिवर्तन हुआ, इस पर कम ध्यान दिया गया। जबकि बाल विकास में वातावरणों के प्रभाव को विशेष रूप से देखा जाता है, अर्थात उसको उसका कितना मतलब ज्यादा जो प्रभाव पड़ता है, वो कितना कम प्रभाव या कितना अधिक प्रभाव पड़ता है, उसके किस प्रभाव पर क्या असर आता है, इस पर ज्यादा रूप से ध्यान दिया गया बाल विकास में। अर्थात बाल विकास में वही वातावरण, वही परिवेश जो है एक तरीके से ये होने लगा कि नहीं महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है, इसको भाई ध्यान से ध्यान देने वाली बात है। यह बाल विकास में बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर हो गया, जबकि यह बाल मनोविज्ञान में इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं था। तो बाल मनोविज्ञान में बालक का व्यवहार जिस वातावरण या परिवेश में होता है उस पर कम ध्यान दिया गया या कम ध्यान दिया जाता था, कम ध्यान दिया जाता है, जबकि बाल विकास में वातावरण के प्रभावों को विशेष रूप से देखा जाता है। यह विशेष अंतर है बाल मनोविज्ञान और बाल विकास। जिसको ना समझ में आए एक बार फिर से उसको पढ़ लीजिए। बाल मनोविज्ञान में बालक का व्यवहार जिस वातावरणीय परिवेश में होता है उस पर कम ध्यान दिया जाता है, जबकि बाल विकास में अगर हम बात करें तो वातावरण के प्रभाव को विशेष रूप से देखा जाता है। अर्थात यहाँ पर वह ज्यादा प्रभावी होता है, वहां पर लोग कम ध्यान देते हैं कि मतलब वहां बहुत बहुत महत्वपूर्ण नहीं मानते हैं बाल विकास में वातावरण या परिवेश को, बाल मनोविज्ञान में वातावरण या परिवेश को, ठीक है, और जबकि बाल विकास में बहुत महत्वपूर्ण। आगे देखते हैं, बाल मनोविकास व्यवहार, बाल मनोविज्ञान जो है वह विकास, व्यवहार या विषय वस्तु पर अधिक ध्यान देता है। ध्यान देना, जो यह बाल मनोविज्ञान है, हम लोग देख रहे हैं कि बाल मनोविज्ञान और विकास में वास्तव में अंतर क्या है। तो जो बाल मनोविज्ञान है यह विकास, बच्चे के अंदर कैसा विकास हो रहा है, व्यवहार परिवर्तन माने व्यवहार, विषय वस्तु क्या है, ठीक है, उस पर अधिक ध्यान देता है। जबकि जो बाल विकास है यह उसकी प्रक्रिया पर बल देता है कि कैसे यह विकसित हुआ या कैसे विकास होगा, यह उसकी प्रोसेस, उसकी प्रक्रिया पर बल देता है बाल विकास। जबकि विकास, व्यवहार और विषय वस्तु पर जो ध्यान देता है वो बाल मनोविज्ञान। बाल मनोविज्ञान में गर्भावस्था से बाल्यावस्था पर ही विशेष रूप से ध्यान दिया जाता है। ध्यान देना, बाल मनोविज्ञान अलग अलग अंतर है, बहुत है। तो बाल मनोविज्ञान में गर्भावस्था से कहां तक, बाल्यावस्था पर ही केवल विशेष ध्यान दिया जाता है, जबकि बाल विकास में गर्भावस्था से लेकर किशोरावस्था तक का अध्ययन किया जाता है। अर्थात अगर हम बात करें बाल मनोविज्ञान में तो वहां गर्भावस्था से बाल्यावस्था तक, जबकि बाल विकास में गर्भावस्था से किशोरावस्था तक। ये दो बहुत बड़े अंतर आपको देखने को मिल गया। एक बाल मनोविज्ञान में अगर बात करें तो बालक का व्यवहार जिस वातावरण परिवेश में रहता है उस पर कम ध्यान देते हैं, जबकि विकास में उसके वातावरण परिवेश पर अधिक ध्यान देते हैं। फिर अगर हम बात करें बाल मनोविज्ञान में तो विकास, व्यवहार तथा उसके विषय वस्तु पर ध्यान दिया जाता है, जबकि विकास में अगर बात करें बाल विकास में उसकी प्रोसेस, उसकी प्रक्रिया पर बल दिया जाता है। नेक्स्ट वाले में अगर हम बात करें तो बाल मनोविज्ञान में, में कहां से कहां तक अध्ययन करते हैं हम लोग, गर्भावस्था से लेकर के बाल्यावस्था पर विशेष ध्यान देते हैं, जबकि बाल विकास में अगर हम बात करें तो गर्भावस्था से किशोरावस्था तक। ठीक, तो ये रहा बाल मनोविज्ञान और बाल विकास में अंतर। अब हम लोग चलेंगे अभिवृद्धि एवं विकास में अंतर देखेंगे, अभिवृद्धि और विकास। ठीक है, अब जैसे मान लीजिए हाथ पैर छोटा से बड़ा हो रहा है ना, ये अभिवृद्धि है। लेकिन कल हमको जोड़ने नहीं आ रहा था, जोड़ने आ गया, गुणा भाग करने आ गया, आगे कुछ और करने, मतलब दिमाग में देखिए वो सब वर्क जो है वो सब हो गया। या फिर आ, आपके अंदर जो सूक्ष्मता, जो एक तरीके से जैसे अगर मान लीजिए हम कलर कर रहे हैं तो हमको केवल पहले बनाने नहीं आ रहा था, लेकिन हम बना भी ले रहे हैं अच्छे से, उसको कलर भी अच्छे से कर पा रहे हैं, तो यह वाला दूसरा चीज है। और हाथ पैर बढ़ना, मुंह हाथ गोड़ बड़ा होना, ये अलग बात है। तो ध्यान देना, यह एक होती है वृद्धि और एक होता है विकास। अब खुद ही समझ में आप आ जाएगा आपको कि अभिवृद्धि क्या है। अभिवृद्धि एक निश्चित आयु तक चलने वाली प्रक्रिया है। अब आप बताइए कि क्या जब बचपन से, छोटे से जब हम लोग बड़े की ओर बढ़े तो पहले छोटे छोटे हाथ पर अंगुलियां छोटी छोटी थी, जब हम लोग करीब 18, 19, 20 साल, 22 साल के हुए तो बड़े बड़े हो गए, तो क्या अब हम 28, 30, 32, 35, 40 साल के होंगे तो क्या और बड़े हो जाएंगे? नहीं होंगे। अर्थात अभिवृद्धि एक निश्चित आयु तक चलने वाली प्रक्रिया है। अर्थात कुछ फिक्स आयु होती है बीस बाईस साल, उसके बाद ये नहीं बढ़ता है, रुक जाता है। जबकि विकास जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। हम आज हो सकता है कि संस्कृत सीख रहे हैं या सीडीपी पढ़ रहे हैं, कल कुछ और चीजें पढ़ेंगे, इतिहास, भूगोल, नागरिक, सब तमाम चीजों को और ज्ञान हो जाएगा हमारे अंदर, ठीक, और भी हम लोग ज्ञानी हो जाएंगे। या आज हम जो है पेंट करना सीख रहे हैं, कल हो सकता है कुछ और भी जानकारी हो जाए, उसको भी करना सीखने लगे, करने सीखने लगेंगे। आज हमको हो सकता है साइकिल चलाने आ रहा है, कल हम बाइक चलाने सीख जाए, उसके बाद एरोप्लेन भी चलाना सीखने लगे। मतलब वो क्या है, वो जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। वो वो आपके अंदर एक क्या कह सकते हैं कि आपके अंदर कौन सी गुण है ना, उस वो है, तो वो आपका जीवन पर्यंत चलता रहता है। तो अभिवृद्धि, अगर हम अभिवृद्धि के बारे में चर्चा करें, अगर हम क्या करें, अभिवृद्धि के बारे में अगर हम चर्चा करें, तो अभिवृद्धि एक निश्चित आयु तक चलने वाली प्रक्रिया है, जबकि विकास जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। ठीक है, तो इस बात को आप विशेष ध्यान दीजिएगा कि अभिवृद्धि जो है वह एक निश्चित आयु तक चलती है, जबकि विकास जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। अभिवृद्धि में दूसरी अंतर अगर हम लोग देखें तो अभिवृद्धि जो है संकुचित अवधारणा है। अभिवृद्धि जो है संकुचित, जबकि विकास क्या है, यह व्यापक अवधारणा है। माने अगर देखें हम हर तरीके बहुत सारे चीजों में विकास कर सकते हैं। बताया ना भी कि अगर हम आ, साइकिल चलाना सीख रहे हैं, फिर उसके बाद गाड़ी चलाएंगे, फिर एरोप्लेन चलाएंगे, बहुत सारा चीज। या हो सकता है कि आप लोग मोबाइल चलाते हैं, कंप्यूटर, लैपटॉप, ये सब चीज आगे तक चलाएं, या फिर आप सीखते सीखते ज्ञानी होते होते आप बहुत सारा चीज ज्ञान, दूसरे दूसरे ज्ञान का मतलब बहुत क्षेत्रों में, जैसे मान लीजिए अगर आप अभी गणित हैं तो गणितविद हैं, हो सकता है आगे आने वाले दिनों में आप चिकित्सा के भी जानकार हो जाएं, आगे आने वाले दिनों में आप ज्योतिष के भी जानकार हो जाएं, तो वह क्या, उसका बहुत व्यापक अवधारणा है। वह अभिवृद्धि जो होती है शारीरिक होती है। अभिवृद्धि कैसी होती है? शारीरिक होती है। अर्थात शारीरिक होने का क्या मतलब निकला है आपको? अभी हम बताए हैं कि अभिवृद्धि जब आप छोटे होते हैं तो आपके हाथ पैर कान सब छोटे छोटे होते हैं, जब आप बढ़ते लगते हैं धीरे धीरे सभी अंग क्या होते हैं, बढ़ते रहते हैं। अब जब आप एक निश्चित अवस्था तक आते हैं वो तभी तक बढ़ता है, उसके बाद एक कहो कि पूरी लाइफ बढ़े तो ऐसा नहीं होता। तो अभिवृद्धि शारीरिक होती है, आप उसको शरीर से जोड़ लेंगे समझ में आ जाएगा कि हाँ एक निश्चित समय होने के बाद में यह नहीं बढ़ता है। तो अभिवृद्धि जो है शारीरिक होती है, जबकि विकास आंतरिक एवं बहुपक्षी होता है अलग अलग क्षेत्रों में। जैसे मैं बताया ना कि अगर आप हाथ से हाथ से अगर आप कला बना रहे हैं तो बनाते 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 इतना आपके अंदर, ये हाथ के अंदर इतनी कला आ जाएगी, वो फिर आप इतना ट्विस्टेड लचक सब कुछ आ जाएगा। वैसे ही दिमाग वाला काम करोगे तो दिमाग वाला बुद्धि बढ़ने लगेगा। अगर आप चलाने वाला काम कर रहे हो या फिर पैर से कोई काम कर रहे हो तो वह बहुत अच्छे से विकास हो जाता है। तो अलग अलग जो है, जैसे मान लीजिए सर्कस दिखाने वाले लोग वो अलग तरीके से विकास कर लेते हैं, तो वो वो क्या होता है, बहुपक्षी होता है, माने अलग अलग क्षेत्रों में विकास आप कर सकते हैं। और यह तो शरीर का बढ़ना ही आप केवल लोगे अभिवृद्धि, हाथ बढ़ना, पैर बढ़ना, हाँ, नाक मुंह आंख जो भी है ये सब।
अभिवृद्धि का कोई निश्चित क्रम नहीं है। हाँ, ये होता है, देखेंगे कि कोई बच्चा बहुत जल्दी ही, बहुत दिनों तक बहुत छोटा रहता है, एक थोड़े समय में ही एक या दो साल में पूरा बढ़ जाता है। या फिर ऐसा नहीं कि वो एकदम छोटा ही दस साल तक एकदम छोटा दिखे और उसके बाद बारहवें साल में डायरेक्टली अठारह साल का दिखने लगे, ऐसा बात नहीं है। आप देखे होंगे तो वो क्या होता है कि आ, किसी का क्या होता है कि पहले हाथ पैर बढ़ने लगता है और और सारी चीज़ें नहीं बढ़ती हैं, फिर बड़ा होता है पता चला कि वो फिर मोटा होने लगता है, फिर बढ़ता नहीं है, तो ये सब अलग अलग होता है। जबकि विकास का निश्चित क्रम होता है कि इसके बाद ये, इसके बाद ये, इसके बाद डायरेक्टली आप ज्योतिष नहीं बन जाओगे, ठीक है, या डायरेक्टली आप बहुत बढ़िया जो है आर्ट नहीं बनाने लगोगे, वो एक क्रम से होता है। अभिवृद्धि को मापा तौला जा सकता है। आप कितने कितने किलोग्राम के हैं, आपकी हाथ कितनी लंबी है, आज इतना लंबी सेंटीमीटर की, कल कल या दो साल बाद कितने सेंटीमीटर की हो जाएगी, तीन। अब जो बच्चा होता है, बताया ना कि एक निश्चित समय तक होता है, तो ऐसा नहीं कि आप अट्ठाईस साल के थे तब नापिए और फिर पैंतीस साल में चल के नापिएगा तो बढ़ जाएगा, ऐसा नहीं है। वहाँ पे हो सकता है कि आपका वेट वगैरह थोड़ा बहुत कम बेसी हो सकता है। तो ये जो छोटा बच्चा है वो उसका हाथ छोटे थोड़े होंगे या उंगलियां छोटी होंगी, जो जो बढ़ता जाएगा थोड़ा बढ़ता बढ़ता चला जाता है। तो इसको हम माप सकते हैं, तौल सकते हैं। विकास को केवल व्यवहार के आधार पर महसूस किया जा सकता है। सोचो कि अगर कोई बच्चा कम ज्ञानी है, वो धीरे धीरे पढ़ते पढ़ते ज्ञानी, बहुत ज्यादा ज्ञानी होगा, तो केवल देख के थोड़ी ना बता दोगे, जो व्यवहार करेगा उस पर आप पता चल पाएगा। जो वह व्यवहार करेगा, वो बच्चा आपके साथ कैसा व्यवहार कर रहा है, उससे आप समझ पाओगे कि हाँ यह पहले कम ज्ञानी था, अब ज्यादा ज्ञानी हो गया। उसको आप इंची टेप से नाप नहीं पाओगे। अभिवृद्धि के परिवर्तन विवृद्धि सूचक होते हैं, विकास के परिवर्तन विवृद्धि सूचक व ह्रास सूचक होते हैं। अब देखो अभिवृद्धि के जो होते हैं ये धीरे धीरे, अब जैसा नहीं कि हाथ बढ़ते बढ़ते इतना बड़ा हो गया तो फिर पता चला बारह साल के बाद में घटते घटते इतनी बूढ़ी सा हो जाए, ऐसा नहीं होता है। जबकि हो सकता है कि आप गणित सीखे हो तो सीखते सीखते आप बहुत कुछ जानते हो, लेकिन अगर आप उस पर प्रैक्टिस छोड़ दें तो हो सकता है कुछ दिन बाद में वो आपका क्या हो जाए, ज्ञान कम हो जाए। आज आप एक बहुत बढ़िया आर्टिस्ट हैं, लेकिन समय बीतते बीतते अगर आप उस पर प्रैक्टिस छोड़ देते हैं तो देखते हैं कि वो कुछ धीरे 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 आप फिर आपका वो आर्ट अच्छे से नहीं बन पाता है। तो यह हो सकता है। तो यहाँ पे ध्यान देना, अच्छा प्रैक्टिस करते रह गए तो बढ़ भी सकता है। तो यहाँ करें वृद्धि भी हो सकती है और ह्रास भी हो सकती है ना। तो वृद्धि के परिवर्तन, विकास के परिवर्तन विवृद्धि सूचक और ह्रास सूचक दोनों होते हैं। जबकि वृद्धि के परिवर्तन विवृद्धि सूचक होते हैं, अर्थात हम बताएं ना कि हाथ पैर बढ़ गए तो 10 से 12 साल तक हाथ अगर थोड़ा थोड़ा बढ़ा है तो ऐसा नहीं कि तेरहवें चौदह साल में वो घटने लगेगा, ऐसा नहीं होता, ये बढ़ता है। इसका सूचक इसमें अगर परिवर्तन हुआ है तो बढ़ेगा, जबकि इसमें परिवर्तन होता है तो बढ़ भी सकता है, घट भी सकता है। अभिवृद्धि स्पष्ट दिखाई देती है, जैसे वही कि छोटा बालक था तो उसके हाथ पैर छोटे छोटे थे, बड़ा हुआ तो हाथ पैर थोड़े बड़े बड़े हो गए। विकास स्पष्ट दिखाई नहीं देता, ये तो उसके व्यवहार में है। जब तक वो अगर केवल शांतिपूर्वक बैठा रह जाएगा तो आप उसके बारे में नहीं बता पाओगे।
कि वह कितना और ज्ञानी हो गया है या वह अपने वो ज्ञानी है या नहीं है। आप जब पढ़ते होंगे नीति शतकम ना, तो उसमें आपको बताया जाता है कि मूर्ख जो है अगर वो शांत रहे तो तो उसकी उसमें बहुत बड़ी विद्वत्ता है, मतलब वह सामने वाला देख के नहीं बता पाएगा कि वह मूर्ख है। ठीक, अगर वह बोल दे तो बोलने लगा तो फिर पता चलेगा मूर्ख है। तो वही चीज़ है, विकास स्पष्ट दिखाई नहीं देता है, या अगर हम कितने बड़े कलाकार हैं वो आप नहीं देख पाओगे, कोई कितना बड़ा डांसर है वो आप ऐसे ही केवल नहीं देख पाओगे जब तक कि वो डांस करके ना दिखाए, जब तक कि कोई गायन करके ना सुनाए आप नहीं, जब, जब तक कोई वादन करके ना बताए आप नहीं जान पाओगे कि उसके अंदर वह कौन सी कला इतना आ गया है। तो विकास स्पष्ट दिखाई नहीं देता है, अभिवृद्धि स्पष्ट दिखाई देती है। अभिवृद्धि विकास का हिस्सा होती है, यानी अभिवृद्धि विकास का हिस्सा होती है, विकास स्वतंत्र व चहुमुखी होता है। अभिवृद्धि जो है ना, अभिवृद्धि या विकास का हिस्सा है, अर्थात जैसे हाथ पैर का विकास होना, मान लीजिए अंगुलियों का विकास होना, तो हो सकता है बढ़ेगा तो जो जो बढ़ेगा हाथ पर थोड़ा अच्छे से चलने लगेगा, बढ़िया से हो जाएगा, तो इसका हो सकता है। लेकिन विकास जो है स्वतंत्र है और चौमुखी होता है। मैं बताया ना कि किसी भी क्षेत्र में, जिस क्षेत्र में आप चाहेंगे उस क्षेत्र में विकास हो सकता है। ठीक, तो यह रहा अभिवृद्धि और विकास। वृद्धि और विकास से प्रश्न बनता रहता है, तो यह बहुत ही अच्छा टॉपिक, बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट रहा, इसको आप सभी लोग ध्यान से देखना, समझते चलना। चलिए आगे की ओर हम चलते हैं। अभी भी और अंतर है। अभिवृद्धि स्वरूप बाह्य होता है, अभिवृद्धि स्वरूप बाह्य होता है, जो मैं बताया ना कि इस हाथ पैर का बढ़ना वो बाहर दिखाई देता है। विकास स्वरूप आंतरिक होता है। मैं वही बताया कि किसी के बुद्धि में कितना बड़ा वो गणितज्ञ हो गया है, कितना बड़ा वो ज्योतिषी हो गया, या कितना बड़ा वो आर्टिस्ट है, या कितना बड़ा वो गायक है, या वो उसके अंदर में है। ठीक है, वो ऐसे सीधे हमको दिखाई नहीं देता है। और हाथ पैर का बढ़ना, ऐसे कोई चीज अगर बढ़ रहा है तो, तो दिखाई देगा। अभिवृद्धि का कोई लक्ष्य नहीं होता। ठीक, अभिवृद्धि का कोई लक्ष्य नहीं होता, विकास का कोई ना कोई लक्ष्य होता है। यह अभिवृद्धि जितना होता है उतना अपने आप उतना चलेगा। ऐसा नहीं कि आज जो है तीन फीट का है, हम कल कहेंगे कि नहीं इसका लक्ष्य हम बारह फीट रख दें तो हाथ हमारा बारह फीट का बन जाए, ऐसा कुछ नहीं होता है। अभिवृद्धि के परिवर्तन रचनात्मक होते हैं, रचनात्मक होते हैं और विकास के परिवर्तन रचनात्मक और विनाशात्मक दोनों होते हैं। अर्थात यह आपके अच्छे वाले भी कर सकते हैं और कोनो लड़का लश्कर तैयबा से या फिर किसी अन्य जगह पे जा करके बंदूक और गोला बारूद बनाने की विद्वान वो ज्ञान है जिसको सीख लिया तो वो उल्टा सीधा उसका प्रयोग करेगा और वो विनाश ही करेगा। जबकि यहाँ पे क्या होता है, रचनात्मक होता है। कल छोटे छोटे हाथ पैर थे तो आप कम काम कर पा रहे थे, आज हाँ बड़े बड़े हाथ पैर हो जाएंगे तो आप उससे ज्यादा ही काम करोगे, कुछ न कुछ करोगे। ठीक है, तो हाथ पैर जो बड़ा हुआ रचनात्मक माना गया। ठीक है, अभिवृद्धि व्यक्ति के संरचनात्मक पक्ष से संबंधित होता है, जबकि यह कार्यात्मक, वो कौन सा कार्य कर रहा है, किस लेवल का काम कर रहा है, यह विकास है।
और यह क्या है, उसका हाथ पैर, उसकी डील डॉल कैसी बनी, या वो वृद्धि हो जाती है। यह शारीरिक मैं पहले ही बता दिया, यह शारीरिक व मानसिक दोनों होती है, ठीक है। मानसिक तो आप अच्छे समझ गए होंगे, शरीर में भी कुछ जो विकास होता है, मैं बताया ना कि पहले अंगुलियां होती थी लेकिन वो अंगुली छोटी होती थी और उसमें वो लचक नहीं होती थी, या फिर ये कहो कि वो लचक थी लेकिन वो कला बनाने वाली लचक नहीं थी, लेकिन जब हम उसको कला बनाते बनाते इतना उसको ट्विस्ट कर दिए तो हमारे अंदर वो हाथ में वो लचक आ गया, हमारे कलाई में वो लचक आ गया कि हम उस वाले तरीके से वो कार्य कर सकते हैं। तो शारीरिक और मानसिक दोनों होती है। यह मापनीय होती है, आप नाप सकते हैं। वही बताया ना कि आप इसको नाप लोगे कि कितना सेंटीमीटर पहले था, अब कितना सेंटीमीटर है, कितना छोटा या बड़ा, इस सब के बारे में। इसे मापा नहीं जा सकता। किसे? इसे मापा नहीं जा सकता। विकास को, हाँ, इसको नापने के लिए, बुद्धि वगैरह नापने के लिए बाद में बहुत सारे विद्वान लोग आए तो उसमें एक स्केल बना दिए, कितना नंबर पाने वाले, इतना नंबर पाने वाले। वो भी जब बहुत सही तरीके से जांच कर करके आए तो कुछ चीजों को हम देख सकते हैं, लेकिन वो सही कहा जाए तो उसको मापा नहीं जा सकता, ठीक है, कि कै किलो विकास इनके अंदर हुआ है या कै मीटर विकास हुआ है, ऐसा नहीं। यह मापनी है, वृद्धि जो है मापनी है, विकास मापनीय नहीं है। यह मात्रात्मक रूप से दर्शाया जा सकता है, बताया ना कि दस, दो सेंटीमीटर, पांच सेंटीमीटर, एक मीटर, दो किलोग्राम, तीन, ये दिखा सकता है। यह गुणात्मक होता है, इसके अंदर क्वालिटी होती है, वो अच्छा है, बुरा है, कितना ज्ञानी है, कितना कम है, ये, ये, इसका यूनिट या ये कहो कि इसका कोई जो वैल्यू नहीं बता सकते हैं हम। तो यह जो वृद्धि है यह तो मात्रात्मक है, यह क्वांटिटेटिव है, इसको हम क्वांटिटी बता सकते हैं, लेकिन यह इसकी क्वांटिटी नहीं बता सकते हैं। ये तो उसके अंदर भाई वो गुण है ना, उसमें नहीं। यह दिशाहीन होती है, इसकी निश्चित दिशा होती है, वही कि सीखना है तो हमको क्या सीखना है, क्या बनना है, उस दिशा में काम करता है। या फिर वो विनाश करने वाला काम करेगा तो भाई कुछ न कुछ गोला बारूद ये सब बनाएगा तो उस दिशा में जाएगा। और यह जो होती है दिशाहीन, उसके लिए कोई दिशा की मतलब नहीं। यह निश्चित आयु तक चलने वाली प्रक्रिया है, एक निश्चित आयु तक आपका हाथ पैर वगैरह बढ़ता है, उसके बाद नहीं बढ़ता है। जबकि यह जो है ज्ञान आपका बढ़ बढ़ सकता है, आप विकास कर सकते हैं जीवन पर्यंत, अर्थात विकास जीवन पर्यंत चलने वाली क्या है, प्रक्रिया है। ठीक है, तो अभी आप लोगों ने देखा अभिवृद्धि और विकास में अंतर। ठीक, तो इस अंतर को आप लोग अच्छे से समझ लीजिएगा, बहुत ही काम आएगा, क्योंकि कई बार क्वेश्चन इससे बनता रहता है। ठीक है, अब आगे हम लोग पढ़ेंगे अभिवृद्धि एवं विकास के सिद्धांत। क्या पढ़ेंगे? अभिवृद्धि एवं विकास के सिद्धांत। मैं फिर से आप लोगों को बोल रहा हूं कि जितने भी सभी लोग जुड़े हैं वे अपने सभी ग्रुप में जो भी देख रहे हैं वहां ये वीडियोस को शेयर जरूर कीजिएगा और लाइक जरूर कर दीजिएगा। ठीक है, अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और जो भी सजेशन है आप जरूर भेजते रहिएगा उसको। अब हम सभी लोग यहाँ तक अभी जो पढ़े हैं, अब धीरे धीरे क्लास देखिए अब आगे बढ़ रही है, अब आप लोगों को बड़े ध्यान से देखना पड़ेगा। अब हम बात करेंगे अभिवृद्धि एवं विकास के सिद्धांत, जो विकास अभिवृद्धि के सिद्धांत या और विकास के जो सिद्धांत हैं उन सभी सिद्धांतों के ऊपर। तो चलिए हम लोग प्रारंभ करते हैं इस सिद्धांतों को।